यह आप स्क्रीन पर जो गली से लेकर मेन रोडों पर लंबा जाम देख रहे हैं, यह कोई महानगर नहीं, छतरपुर ज़िले का छोटा सा कस्बा हरपालपुर है, जो एन एच थर्टी नाइन कहलाता है। यहाँ से नगर के बीचों बीच एन एच थर्टी नाइन निकला है, जहाँ से कई प्रकार के वाहन यहाँ निकलते हैं। लेकिन कुछ महीनों से यहाँ पर लगातार इतवार और बुधवार को घंटों जाम की स्थितियाँ निर्मित हो जाती है, क्योंकि हरपालपुर के रास्ते श्रद्धा और विश्वास के साथ लाखों की तादाद में पहुँच रहे श्रद्धालु ग्राम चिरवारी, जहाँ पर पथरिया माता के नाम से एक स्थान बहुत प्रसिद्ध होता जा रहा है, जहाँ पर लाखों की संख्या में श्रद्धालु इस रास्ते से होते हुए जाते हैं और अधिक वाहन होने के कारण जाम लग जाता है। कुछ लोग तो जबरन जाम लगाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि रास्ता में एक से दो गाड़ियाँ एक साथ डालने से घंटों जाम की स्थितियाँ यहाँ निर्मित हो जाती है। जगह जगह पुलिस इस जाम को खुलवाती नज़र आ रही है, लेकिन फिर भी इस जाम को खुलवा नहीं पा रही है, क्योंकि वाहन इतनी अधिक संख्या में है कि एक दूसरे की आगे जाने की होड़ में जाम एक घंटे की जगह दो दो तीन तीन घंटे लग जाता है। नगर संकीर्ण और अतिक्रमण की चपेट में होने के कारण रास्ते बहुत छोटे और संकीर्ण हो गए हैं। इस कारण भी जाम की स्थितियां यहाँ पहले भी कई बार निर्मित हो चुकी हैं। घंटों एंबुलेंस जाम में फंसी रहती है और मरीज तड़पते रहते हैं। आखिर इनका जिम्मेवार कौन? इस अतिक्रमण पर अगर कुछ अंकुश लगाया जाए तो हो सकता है कि यह जाम घंटों की जगह कुछ ही समय में खुल जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। घंटों जाम लगा रहता है और उसके का पीछे एक और बहुत बड़ा कारण है कि समय समय पर यहाँ से ट्रेनों का आवागमन, जिसके कारण रेलवे क्रॉसिंग भी बार बार बंद होती है, जाम खुल भी नहीं पाता है और जाम पहले से और अधिक बढ़ जाता है। कई बार लोगों ने यहाँ के प्रशासन तक अपनी बात पहुँचाने की कई तरीके आजमाए, लेकिन प्रशासन मूक दर्शक बनी हुई बैठी है। ना ही कोई ट्रैफिक पुलिस और ना ही कोई नगर निगम, नगर पालिका के कर्मचारी अधिकारी इस अतिक्रमण पर अंकुश लगा पाए हैं, जिसके कारण नगर हरपालपुर जाम से है परेशान। यहाँ के लोग अपने आम जनजीवन को अस्त व्यस्त पाते हैं ऐसे जाम को देखकर। Karara news के लिए संजय त्रिवेदी के साथ दीपू सोनी की रिपोर्ट।